साथ शीरियकाल जी मैं अमन्जोत को राप सब जीदा पोजिटिव वाइप्स पंजाब चैनल ते स्वागत कर दियां बच्चे अप अपनी मैच सीरीज दा नेक्स्ट टोपी करन जा रहे हैं जीदा नाम है HCF एंड LCM बच्चे LCF नो पंजाबी वीच महत्तव क्या जानदा है ते LCM नो पंजाबी वीच लगुतम समावर्तक क्या जानदा है ओके राजे बच्चे लेक्चर तीज़े वीच आपाँ डिवीजिबिल्टी टेस्ट पड़े सी सारे ता डिवीजिबिल्टी टेस्ट 13 किसी स्टूडेंट ने कुमेंट सेक्शन वीच पूछे परना हो डिसकस करदे हैं त्थरस इस्वीजिबिल्टी टेस्ट पड़े स्टीन है वो थोड़े सा एकव सेबल्टी टेस्ट आप पर पहले सह பरने 17 करंगे तो बाद जेड़ा आंसर आंदा है इत्थे दो आया उन्हों अग्गे डिजिट तो जेड़ा नंबर बंदा है उदे विचो कटा देने हैं सब्ट्रेक्ट कर देने हैं माइनस कर देने हैं ठीक है राजे इत्थे 238 आ गया हले वी 3 डिजिट नंबर है गया ताप है फेर अग्गे वले डिजिट तो नंबर बाण रहे है इत्थे मितलब जिवें 23 है उस्चो कटान है सब्ट्रेक्ट करना है बच्चे जो तो 23-16 किता है इत्थे आ गया 7 जेड़ा लास्ट चे नंबर बचदा है जे बच्चे 7 ए लास्ट वले नंबर नो डिवाइड करे ता एदा मतलब 7 जेड़ा 7 है वो ए ओरीजिनल नंबर नो भी की करेगा डिवाइड करेगा ठीक है डिवाइड इन दे सेंस बच्चे कि विजो तो तुसी 7 राखके इदर 2,4,0,1 रोखोगे 6 करके रिमेंडर किना आएगा 0 ठीक है उन बच्चे डिवीजिबिल्टी टेस्ट 13 देखो इस विच की करना है यूनिट डिजिट नो 9 नाल मल्टिप्लाई करना है बाकी सब से मैं एग्जाम्पल नाल कर दें देखो जी मैं बच्चे 858 गीवन है अपानू ठीक है एदा यूनिट डिजिट की होया मतलब जेड़ा लास्ट विच नुमबर होंदा है ठीक है एदा किना है राजे 72 हुन अग्य डिजिट जेड़े है गया है दो उनना तो जेड़ा नंबर बान रहे है बच्चे उस चो माइनस करना है ठीक है जादे थे माइनस किता किना है ठटीन आपनू पता है जेड़ा ठटीन हो ठटीन नो डिवाइड कर दें ता एदा मतलब जेड़ा ठटीन हो ओरीजिनल नंबर नूवी की करेगा डिवाइड करेगा ठीक है राजे इस विच देखो सेवन नाल यूनिट डिजिट नो किसना मल्टिप्लाई कर दे सी टूनल मल्टिप्लाई कर दे सी इथे यूनिट डिजिट है जेड़ा उन्नो नाइनल मल्टिप्लाई कार र चोलो बच्ची आपा हुन HCF LCM टोपिक वाल वद दियां ते पहला बेसिक डिसकस कर दियां फिर आपा HCF LCM दी डेफिनेशन ते फिर एग्जांपल्स वाल जाम आगे ठीक है राजे हुन प्राइम दी डेफिनेशन आपा पहला पाड़के आए प्यां फैक्टर दा वी नंबर हुन दा है जिदे फैक्टर सिरफ दो हुन केड़े वन ते खुद जी में टू है ता टू दे दो फैक्टर है एक टू खुद छीक है ते फैक्टर बचे आपा की पड़िया सी जी में ओ दो भी एग्जांपल दीती सी दास नो जो तो दो डिवाइड किता देखो राजे मतलब जेड़ा दो है वो दास नो डिवाइड कार रहे है ता इत्थे दो मेरा की ये फैक्टर है कीदा दास दा जा मैं की कमा दास मेरा मल्टीपल है दो दा ठीक है हुन बच्चे दो इत्थे फैक्टर वी है दास दा ते दो अपनू पता है प्राइम नंबर है तो मैं दोनों की कमांगी प्राइम फैक्टर कमांगी की दा सिदा चीक है बच्चे बास इस च मैं सिर्फ प्राइम दी डेफिनेशन दसी है तो उन्हा दोना दी डेफिनेशन कठी कारके दसी है कि प्राइम फैक्टर की हुंद है प्राइम आपनों पता है सी फैक्टर आपन multiple मतलब दो लिए टेबल तज याएगा नाद फेक्टर गया में से लिए कि राई में दे हं Caleb छिए दौना ह। देखो जी मैं 12 हैं 12 की में लिख सकते हैं 4 into 4 multiply 3 अग्गे 4 नो दवारा खोल के लिख दो 2 into 2 3 ठीक है राजे नो मैं 12 की में खोल के लिखता prime factor इसारे की है prime है 2, 2, 3 इसारे की है prime मैं prime दे एज़े 3 prime दे करके multiply करके मिर्कोल की बनेगा 12 बनेगा तह मैं हर इक नमबर नो हर इक नमबर नो एवे prime factor दे product वीच लिख सकती हैं मतलब prime factor दी इस तरहां लिख सकती है product वीच जी में तुस्य में देख लो 12 3, 4 फिर 4 नो अग्गे खोलता 3 बना के देख लो जब अच्छे इन्हों एवेजी में आपका कर दे हुने अब पहला दो ते पेज लो 2, 6, 12 फिर 3 दे टेबल ते 3, 2, 6 बच्छे ये चीज बता है कि में आंदा है गा है बस इते quotient लिख दे रहने है कि वी 2 दे टेबल ते 12 को दो आंदा छे ते 3, 3 दे टेबल ते 6 को दो आंदा 2 दो दे टेबल ते 2 को दो आंदा इक दे ठीक है राजे ? बस इससी बेसिकली ये दसन jouerसी कि अपा हर इक नंबर नूं एमें प्राइम पार्ट्स विच तोड़ सक देयां ठीक है जादि कि जदो उन्हा नूं द्वारा मल्टिप्लाइ करांगे तो अपने कोल की है सेम उही नंबर बनेगा जहां तुसी ट्री बना के चेक कार लिया करो जड़े प्राइम नंबर आगे उत्थे रुक गया बाकि जड़े दूसरे नंबर आउन्हों अगे तोड़ दे रोए दोनों प्राइम आगे इत्थे रुक गये जहां बच्चे तुसी आएमे चेक कर लिया करो साब तो छोटा प्राइम चेक कैसी जिमें थे दो दो दे टे टेबल ते बारा को दो अंदा छ छे ते फिर दो दे तिन दे टेबल ते को दो अंदा जिदे मर्जी प्राइम फेक्टर ते तुसी पेच सक दियो ठीक है राजे उस तो बाद आप अपनी डेफिनेशन वाल मूव कर दें ली ऐल सीम अलसीम दा मतलब की उन्दा इंगलिश विच लीस्ट कोमन मल्टिपल बच मैं मल्टिपल लिख्ले मैं दो दे सारे ठीक हैneyं करना है टू ओ दे फोर मैं तू दे भी मल्टिपल लिखले मल्टिपल राजों जो दो ते टेबल दे अंदे हैं ठीक है जम कोमन मतलब आम जिड़े दोना विच हूं ठीक है हूं देखो कि वह केड़े कोंबना जिड़े दोना विच है चार दोना विच है आठवी दोना विच है बारावी हरा राजroeं पिर सारे कोंन् T एक्टर है common multiple हैं बच्चे common multiple ठीक है पहला मेंने की लिखिया सारे multiple लिख लें फिर मैं common देख लें कि दोना चार वी आरहे है आठ वी आरहे है बारां वी आरहे है सोला भी आरहे है ठीक है उन बच्चे उनने अग्गे word की यूज कारता लीस्ट मतलब साब तो छोटा ए देखो बच्चे अग्गे multiple सारे वद दे जा रहे हैं आपने केडा multiple लेना है जिडा साब तो लीस्ट होवे साब तो छोटा ता एदा देखो साब तो छोटा multiple केडा आरह ठीक है फिर मेने कोमन दस्या भी कोमन किया कोमन बच्चे जड़ा दोना विच मल्टीपल बैठा पर ठीक है फिर उस विचो साब तो छोटा वला मिने स्लेक्ट कार लिया तो इन्नों की कहता है एलसीम कहता ठीक है एक होड़ एक्जेम्पल कर दें बच्चे आप दो नंबर कोई दो नंबर दा तीन नंबर दा मतलब दो तो वाद भी नंबर आजन तो आप एलसीम्पाइंड कार सकते है ठीक है उन देखो बच्चे एलसीम दा मतलब पहला मैं सारे हैं मल्टीपल लिख ले सारे हैं ठीक है तीन दे मल्टीपल लिख ले आठ दे बारा दे ठीक है एक देखो कोमन पहला एक देखो 24 आ रहे हैं हाना उस तो बाद राज चेक करो भी केड़ा कोमन मल्टीपल बांड रहे हैं दोना विच आ देखो 4848 आ देखो अग्गे भी बच्छो और बोज अग्गे भी मल्टीपल बननगे ठीक है बट आपने की स्लेक्ट करना लीस्ट वला सलेक्ट करना है उसलेक्ट कोमन मल्टीपल जेड़ा लीस्ट है ये तिनना नमब़ सब्ञेड चेड़ा है 254 ठीक है राजा एं मल्टीपल रॉट पता लगया है तो बढ साब तो छोटा वला ठीक है है इसलिए डिवीजन मेथड नाल भी कर देया है यह सिरफ तो अनों डेफिनेशन समझान ली सी कि वी एलस्यम बेसिकली हुंदा की गया है ठीक है डिवीजन मेथड देखो बच्चे इस विच की कर देया है पहला थे इन्हों नों एक रो विच लि तों ठीक है फंटे डो तो स्टार्ट कर देया है दो दे ₌ते टे नहीं आंदा जो नहीं आंदा तो नूमबर नओ एजटी्स लिख दिन धे जोड़ो नहीं आंदा डिवाइड हूंदा ठीक है हुन 2 ते टेबल ते 8 को दो आंदा है 4 ते ठीक है उस तो बार 12 को दो आंदा है 6 ते हलेवी बच्चे 2 ते टेबल ते जा सकता है क्योंकि आदेखो 2 ते 2 multiple बैठे हैं तब मिने दवारा 2 ते टेबल ते पेज था 3 एज़िटी क्योंकि आपने पता है 2 ते टेबल ते 3 नहीं आंदा 2 ते टेबल ते 4 को दो आंदा है 2 ते 2 ते 6 को दो आंदा है 3 ते फिर दवारा 2 ते टेबल ते पेज दो बच्चे इते 1 ना जेगा ठीक है फिर जोदो 3 पेज जोगे इते सारे याँ कोल 1 ना जेगा बच्चे जेड़े हूँ ए फैक्टर्स आएं जोदो तुसी इना नो मल्टिप्लाइ करोगे तो ओड़ा LCM आजेगा फिर तुसी इना नो मल्टिप्लाइ किता 2 इतो अब मल्टिप्लाइ करके आंसर किना बनेगा 24 ठीक है बच्चे आंसर होई बनेगा 24 ही बन रहा है से ना इधर कोमन मल्टिपल आ देखो ठीक है एक यह डिवीजन मेथरण करके दगा दिवीजन मेथरण की कहना पहला इन्हों रोज लिख लो प्राइम फेक्टर 2 सेलेक्ट कर लो यह 3 सेलेक्ट कर लो फिर देखो 2 दे टेबल ते जो दो 8 हो किने ते आ रहा है 4 दे 12 का दो आ रहा है 6 ते आ रहा है जेड़ा नमबर नहीं डिवाइड करता है गा उदा मल्टिपल नहीं है गा अन्हों एज़ी टेज नीचे उतार ले यह फिर दोवारा देखो यह 2 दा फिर मल्टिपल पे यह वी 2 दा मल्टिपल है मैं फिर 2 ना डिवाइड टू दे टेबल ते पेज था टा 3 इदतर फे 2 दे टेबल ते 4 को दो आंदे 2 दे टेबल ते 6 को दो आंदे 3 दे बच्चे हले वी टू दे टेबलते जा सकता तू दे टेबल ते पेज जिया फिर त्री दे टेबल ते पेज जिया एज एड़े बच्चे फैक्टर जाए इनन उजद तुसी मल्टी बलाई किता था टोड़ा एलसीम आ गया ठीक है राजे उस दो बाल HCF, HCF भी बच्चे पहलना आपा डैफिनेशन तो ही चलाँगे हाना एदे नाम तो ही चलाँगे ते एवी आपा बैकवर्ड तु फोवर्ड मतलब पिछो दी डैफिनेशन देखनी शूरू करांगे इदी हुन साब्तो पहलना बच्चे इनना ने की किता है फैक्टर दी गा लिकिती है आपाने फैक्टर लिखे सी साब्तो पहलना जो तो अपने नमबर सिस्टम स्टार्ट हो या सी देखो राजे फैक्टर लिख दे आपा पहलना फोर ते एट दा फोर दे फैक्टर लिखने है मतल कि टू फोर नो डिवाइड करदा है उस्तो बाद फोर एट दे फैक्टर्स लिखो वच्छे उन वन तू फोर एंड एट फैक्टर्स लिख ले पहला स्टैप हो गया उनों कहा रहे हैं कोमन कोमन मतलब जोड़े दोना चो कोमन हों कोमन मतलब दोना विच बैठे हों ठीक है वन मतलब कि दोना विच है उननाने केड़ा सेलेट करें है नो हायस्त जाब तो बड़ा था है 8 फोर हो ऻिच थीक है बच्छे स्चेय मतलब किया हायस्त कोमन फैक्टर्स लिख के दखाए उन्नूं फैक्टर्स केड़े हुझद है जएडे उन्हानु ठीक है नेक्स्ट कोश्चन वाल मूव कर दियां बच्चे एच्छ आफ आप आप एक डिवीजन मेथर नाल भी फाइंड कार सकते हैं ते फैक्टर्स लिख के तक आरी सकते हैं जी में दुबारा फैक्टर्स नाल जे करिए देखो आठ दे पहला फैक्टर्स लिख लेने हैं व आप्टो फोर ठीक्स हमी फोर फेक्टर्स लिख ले चाहिए वाल करें तो आप्टो ऑप्टो अपन धी लिख ले कोमन्टस लेक्ट गरना है थीक है हूं देखो राज कोमन जोडिस्लेक्ट गेता हैं वान टू यह जड़े फैक्टर्स लोना विच बैठ भी चिन वैसी हमन तो नहीं की कहा हाइस्ट स्लेक्ट करना है तो देखो वन टू फोर चो हाइस्ट केड़ा है गया फोर ता मतलब एचिफ ओफ फोर एचिफ एट कोमा टवैल दा किनना आगया अपने कोल फोर आ ठीक है राजे हुन डवीजन मैथड ने हल कारके देख देख दे यह बाइड डेफिनेशन चल लेसी अप आप देखो बच एचे डवीजन मैथड की कहन दा है कि वी दोना विचो जेडा नमबर है उन्हों अंदर लिखे लैं ते जड छोटां नुब लिखे लैं ठीक है बच्चे फिर टिवाइड कितां लिदे अन्हेan पीर बेज के अंतले टेबल किन्हा बच्चत चार ता मतलब अज़र एक वरी होरना की करना है México? चार न हुदू चार न ला दिवाइड करना है किन्नो? ए जेड़ा इत्ते अपा नमबर लैके चले है ता है डिवाइड किता है किन्न आया? रिमेंड्र अपना इत्थे आगया जो दो रिमेंडर जीरो आणा है तो इथे रूक जांगे आपा बच्चे इथे फिर अपना HCF किनना आया एवला नंबर जड़ा इथे बैठा होएगा remainder 0 आते तो इन्नों की कमांगे अपना HCF कमांगे तो आंसर किनना आगया 4 definition नाल भी बच्चे 4 आया division method नाल भी अपना आंसर किनना आया 4 आया ठीक है की किता सी बच्चे बना जी में दो नंबर गिवन सी आपानू 8 ते 12 वड़े नंबर नू अंदर रख्या छोटे नंबर नाल डिवाइड गिता फेर remainder नू दुवारा किस नाल डिवाइड गिता जेड़ा पन स्टाटिंग चे नंबर इते बार रख्या सी ओदो तक प्रोसेस चली जानी है जादे तक अपने कोल के remainder 0 नी बंदा ठीक है तो जोदो जिस टाइम remainder 0 बान गया तो ओथे इस जगा ते जड़ा नंबर बैठा हुएगा डिवाइजर दी जगाते तब बचे ओपने की होजेगा HCF होजेगा ठीक है जिवें बचे आपए दो तो ज्यादा नंबर दा LCM फाइंड कार सकते हैं ओमें दो तो ज्यादा नंबर दा HCF भी फाइंड कार सकते हैं ठीक है की में करना है पहला कोई दो नंबर चाक लो ठीक है यहां 36 ते 84 दा कर लो यहां 36 यहां 72 दा HCF कर लो जा 72 यहां 84 दा HCF कर लो ठीक है राजे चलो पहला पैंज कर दें आप 36 ते 72 दा HCF कर दें फिर जो आंशर आएगा ओधा 84 नाल HCF कर लांगे ठीक है HCF के में बच्चे वड़ा वला नंबर अंदर रखना है ते 36 बार 36 जदो डिवाइड गिता राजे ता 2 दे टेबल ते चला गया ता पहली वार ची अपने कोल किनना आगया 0 आगया मतलब इत्थे जो दो आपा HCF 36 ते 72 दा फाइंड किता ता बच्चे किनना आया HCF अपने कोल 36 आगया हुन जड़ा आंसर आया ते जड़ा एक नंबर रहा गया सी ओना दा HCF आइंड करना है देखो राजे हुन 36 ते 84 दा HCF आइंड करना है कि एक ता बच्चे आपा जड़े वी दो नंबर दा पहलना HCF काड लिया ओधा जड़ा HCF आया उन्हों 30 नंबर नाल डिवीजन में थड़ करना है ठीक है राजे हुन देखो 84 नू अंदर राख लाए क्योंकि 84 वड़ा सी ते 36 ना डिवाइड गेता पहलना 2 ते गया किना आया 72 ता बच्चे किना बाचे गया 12 हले रिमेंडर जीरो नहीं आया ता मतलब अग्य प्रसेस जाएगी यह ही वला नंबर जीड़ है गया उद्वारा इत्थे आ जोगा 36 तो इननों फिर डिवाइड किता तो इस टाइम अपने कुल आंसर किना आगया 0 आगया मतलब 12 लिकी आगया अपना HCF आगया ठीक है राजे आंसर अपना इस कोशन दा की बनेया 12 ठीक है इस विच बचे किया है जो तो तीन नंबर गीवन सी HCF दे पहला मैं दो नंबर दा क राजे हुन बचे आपा फैक्टराइजेशन मैथड करना है हुन देखो एक बचे आवला मैथड किता सी LCM कर दें ली ए ता बचे तो उन्हों सिर्फ डैफिनेशन समझान ली किता सी ना कि वी LCM हुंदा की है फिर LCM इक आपा ए डिवीजन मैथड नाल कर दिया सी ठीक है उ ठीक है दो नंबर दावी कारके दखाया जो तो तीन नंबर गीवन हो नो दावी उन्हों बचे फैक्टराइजेशन मैथड आगया फैक्टराइजेशन मैथड चे एमें है कि वी इस एदेना LCM वी फाइंट हो जानद है HCF वी लब्या जानद है पर एदेली करना की पहलना आपानू जेड़े दो नंबर गीवन है ठीक है इनना दी प्राइम फैक्टराइजेशन फाइंट करने हैं मतलब इनना नू प्राइम प्राइम बिच तोड़ना है नंबर नू ता आपा की करांगे पहलना 24 ओ जी में कर दे सी स्टार्टिंग चु टू दे टेबल ते को दो तोड़नी मंनननननने लों 13 साथे मिन प्राइम फैक्टर सब्सवा सब्सवार्टिंग 12 डाड़न उल्यों 12 डा़न इननद सब्सյारे प्राइम फैक्टर्ल गलिवने 22 डेबल ते राख्राइजे राट़ने 18 धिन के टोड़ने 18 थे उल्तौरल टू दे टेबल ते चला गया 9 2 9 जा 18 फिर 3 दे टेबल ते चला गया ठीक है राजे अपने की किता है 24 ते जड़ा 18 है ओदे की है प्राइम फैक्टर्स काड ले ठीक है आ देखो 24 दे केड़े 2 x 2 x 2 x 3 18 दे 2 x 3 x 3 ये लिखते है इदर ठीक है मैं इनू पावर विच लिख रहे हैं वच्चे 2 किन्नी वरी है 3 वरी ठीक है उस बाद 3 इत्थे किन्नी वरी है 1 वरी ते इत्थे वच्चे 3 किन्नी वरी है 2 वरी हाणा ते 1 के 2 की है 1 वरी ठीक है वच्चे मैं इही चीज नो रियर्रेंज करके लिखे हैं ठीक है हुण बच्चे एट रिक विच मैथड विच की याद रखना है कि वी जो दो उन्हाने किया है HCF पहला इत्थे 2-3 लिख लो जड़े जड़े प्राइम आये अपने ठीक है हुण याद रखना है कि वी इन्हाने H के है है H मतलब की हुण दा हाइस्ट हाइस्ट वच्चे हाइस्ट मतलब वड़ा पर इत्थे आपा की है पावर्स केड़ी लेनी है छोटी हुण 2 दी छोटी पावर केड़ी है एक 3 है एक 1 है मैं की लेली 1 पावर लेली ठीक है हुण 3 दी पावर लेनी है थ्री दी केडी वली पावर लमागे आपक छोटी एक पावर टू है तो एक गया वन ता मैं किन्नी ले ली वान ले ली ता है टू इंटू थ्री कारके टू मल्टिपलाई थ्री दो गुणा तीन कारके किन्ना आया छे आ गया हुन बच्छे ऐल सीम चे किरना है LCM दा मतलब की हुँदा लीस्ट है ना छोटा पर आपा इते पावर्स जेड़ी चकांगे दो ते तीन दियाँ वड़ी चकांगे आप अपोजिट कार रहे हैं जो दो नाने हाइस्ट केशी जो दो एच्च के आ सी एच्च मतलब हाइस्ट हाइस्ट मतलब वड़ा उदो पावर सापा केड़ने हैं लितियां सी फैक्टर्स दियां छोटियां वलियां लितियां सी जो दो लीस्ट के हैं लीस्ट मतलब छोटी मतलब आपा फिर वड़ी पावर लुमागे हुन दो दी इत 2, 1 तूसे 1 तरव께 10 0-2 है 2 लों तो इंसे, 2 लिए 72, मतलब 2 सुनि तोसी सुनिट्राइध मल्टिपलाइध सुनि क्यों से हैं, देखो प्राइम वेक्टराइजेेशन लिखनाना, प्राइम यूझा, पाराजा वर्ड शुनिक लिखे लिए ठीक है फिर उना दी आई में पावर वली फॉम चे लिखता कि दो दी पावर तीन है तीन दी पावर एक है इद्धर तीन दी पावर दो है दो दी पावर एक है उन्हें थे ट्रीक की लाई है बच्चे जो दो HCF किया हुनना ने HCF मतलब हाइस्ट मतलब वड़ा ओदो मैं किया दो ते तीन दी पावर छोटी वली चक्की सी ठीक है जो दो हुनना ने LCM किया L मतलब लीस्ट ओदो पावर मैं किया दो ते तीन दी वड़ी वली पावर लिती सी जै मैं दो दी थे तीन है ते एक है मैं तीन जड़ी की एक ते दो पावर हैं पर मैं की यह लीस्ट तो मैं फदीवली लीती ठीक है याद रखने अपोजिट पावर चकनी है गे जे हाइस्ट की है तो चोटी वली पावर चकनी है जे लीस्ट केया तो वड्डी वली पावर चकनी है अपने नेक्स्ट कोश्चन कर देयां क्लियर हो जुगा है न बच्चे ट्वंटी सेवन ते एटीन दा ठीक है राजे इनना दा भी LCM मतलब पहलना प्राइम फेक्टराइजेशन फाइंड कर देयां ते फिर आपा क कॉंटीन्यू कर देयां ठीक है लुख राजे बच्चे पहला ट्वंटी सेवन ते 64 दा लस्या मतलब पता लगोगी करना हो मैं पहला ट्वंटी सेवन प्राइम फेक्टर्स फाइंड कर देयां थ्री टेबल ते 27 को दो आंदे 9 ते फिर 3 पिर 3 और दें दिस पे देख राज फिर 64 दा फाइंड कर देयां पहला हमेशा टू तो स्टार्ट कर दो हाना इत्थे टू दे टेबल ते 27 जानदा ने क्योंकि 7 यूनिट डीजिट जड़ा हो 2, 4, 8, 6 नहीं है गा हाना 64 जानदा है टू दे टेबल ते क्योंकि उदे यूनिट डीजिट किया 4 है अपा युदि टू दे टेबल ते 32 कर दो हान दा है 16 थे हाना 8 फिर 4 फिर आज लास्ट चे बान आ गया ठीक है हुन अपने 27 दे भी प्राइम फेक्टर्स लाब ले किनने आगे ये प्राइम फेक्टर्स आगे ज़ो मैं 3 नू 3 वरी मल्टिप्लाई करां 27 ज़ो 2 नू मैं 6 वरी मल्टिप्ल बान जोगा ठीक है अपने प्राइम फेक्टर्स लिख लिए 27 दा भी ते 64 दा भी ठीक है एक हुए राजी 3 दी पावर 3 है हाना एक ही है 2 दी पावर 6 है कि वी 2 छे वरी है ते 3 तीन वरी है राजी इत्ते 2 नहीं है ता मैं लिख सकते हैं कि 2 दी पावर 0 क्योंकि आपनों पत ठीक है कोई भी नमबर दी जोदो पावर की होवे 0 होवे ता हो 1 दे एक्कोल है मतलब मेरा इत्ते कोई फर्क नी पैन लगगा जै मैं 2 दी पावर 0 ते इत्ते 3 दी पावर 0 ना लिख दा क्योंकि दोनों की है ए वी 1 दे एक्कोल है ए वी 1 दे एक्कोल है ठीक है हुँन राज इथे लिख लो पहलना 2 ते 3 इथे भी लिख लो 2 ते 3 हुँ देखो बच्छे आपा पावर देखने है केड़ी आएगी H means H दा मतलब highest इथे highest मतलब वड़ा हाणा बट आपा पावर केड़ी लमाँगे छोटी लमाँगे ठीक है 2 दी छोटी पावर केड़ी आए 0 के 6 0 ठीक है highest वड़ी मलब पावर छोटी लेनी है 3 दी छोटी पावर केड़ी आ 1 0 है ते 3 यह बट आपा केड़ी आए छोटी पावर लेनी है ठीक है ता राजे इनना दा HCF केना आया 2 दी पावर 0 क्यों है 1 थ्री दी पावर जीरो भी किनना या 1 ता आंसर किनना या HCF 1 आया ठीक है राजी हुन LCM देखने LCM L दा मतलब लीस्ट लीस्ट मतलब छोटा पर आपा ट्रीक चकी पड़े है जो छोटा है तो आपा पावर केड़ी लेनी है वड़ी लेनी है टू दी एक पावर की या 0 है टू दी एक पावर इथे की या 6 है ता आपा केड़ी लेनी है 6 ठीक है थ्री दी पावर भी आपा लीस्ट लिखे है ता आपा वड़ी लेनी लेनी है ता आपा पोजिट पावर लेनी है ता थ्री दी पावर एक 0 है एक 3 है आपका की लैनी है वड़ी लैनी है तो 3 दी पावर 3 जो तो बच्चे तो सी इनों नों मल्टिप्लाइ करोगे ते आंसर आएगा 1, 7, 2, 8 ठीक है बच्चे कंसेप्ट कलियर होया कि विज़ो को दो पावर वड़ी लैनी है दोना दी ते को दो पावर छोटी लैनी है अल्रेडी प्राइम फैक्टराइजेशन गीवन है ठीक है इस वरी में तीन नंबर गीवन है तो मैं है एच्चिया फाइंड करना है तो पहले आप लसी एम फाइंड कर दिया देखो राजे की वी देखो सारे हैं चो टू भी है थ्री भी प्राइम फैक्टर है गया फाइफ भी है इत्थे सेवन नहीं है तो मैं लिख लाएं सेवन दी पावर जीरो लिख लाएं ना देनाल कोई फरक नहीं बेंदे क्योंकि सेवन दी पावर जीरो के उन दिया वान लूंद है ठीक है राजये देखो मेरे पहले नंबर्चे 7 दी कोई पावर नहीं थी ता मैं 7 दी पावर 0 लिख लिया 7 दी पावर 0 वन हों दा है ता मतलब कोई इत्थे मेरा फ़रक नहीं पहन लगगा नंबर्च ठीक है ते इत्थे दोनों फैक्टर वीचे की है 11 दी कोई पावर नहीं सी मैं 11 दी पावर किया जीरो लिख ली अपा LCM फाइंड कर दे है पहला सारे प्राइम फैक्टर्स लिख लेने है 2, 3, 5, 7, 11 फिर इनना दी अपा किया पावर डिसाइड करांगे की वाएगी ठीक है ता देखो बच्चे LCM की होंदा है L मतलब लीस्ट ते आपा ये मैथड चो पढ़े है कि वी लीस्ट है ता आपा वड़ी वली पावर लमागे ता 2 दी वड़ी पावर केड़ी है सारे आँचो 2 दी पावर 2, 2 दी पावर 3, 2 दी पावर 4 साब तो बड़ी पावर केणिया 4 3 दी पावर देखो बच्चे 3 दी पावर 3, 3 दी पावर 2, 3 दी पावर 4 साब तो बड़ी पावर केड़ी है 3 दी पावर 4 फुन बच्चे 5 दी पावर देखो 5 दी पावर 5, 5 दी पावर 2, 5 दी पावर 1 ता मतलब इस विच केड़ी साब तो वड़ी है पावर 5 दी ता 5 दी पावर 5 ठीक है राजे उस तो बाद 7 दी पावर देखो 7 दी पावर 0, 7 दी पावर 1, 7 दी पावर 2 मतलब इथे की आएगा 7 दी पावर 2 मतलब वड़ी वली पावर ले रहे हैं आपा 11 दी पार 0, 11 दी पार 0, 11 दी पार 1 तो इत्थे की आएगा 1 ठीक है बच्चे? की किता सी अपने L लीस्ट सी बट अपने powers की लितियां, वड़ी वलियां लितियां सी ठीक है? हुन बच्चे HCF देखो इत्थे भी पहला HCF करां दी की करो? 2, 3, 5, 7, into 11 ठीक है? हुन बच्चे गाल सुनो HCF लिखे है HCF की पड़े है, आपने हाइस्ट पर आपने की लेने हैं मैथड वीच ओ पोजीट लेने हैं, जी हाइस्ट कहा है तो मैं छोटी पावर लेनी हैं तो 2 दी साब्टो छोटी पावर केड़ी है बच्चे 2 देखो 2, 3, 4, 2 दी साब्टो छोटी पावर 2 3 दी पावर देखो बच्चे 3 है, 2 है, 4 है साब्टो छोटी लेनी है मिलब 3 दी पावर 2 उस तो बाद 5 दी पावर देखो बच्चे 5 दी पावर 5 5 दी पावर 2 तो 5 दी पावर की है, कुछ 1 है जोड़ो कुछ वे नहीं लिख्या हुंदना बोधी तर इसे फाइव दी पावर वर ना हमयी वहीँ उन् intéressant फाइव़ देखो बच्चे टू हैं से ant पाव़ वर वाववर गांने जिड अप्पा की लेए गाल सब्थेधक उप C F A में रखिया गया, L C M, ठीक है राजे, बचे कोशन ट्राई तुसी करें, ठीक है, तीन नमबर गीवन है अपनू, दसने इना चो अप्शन के डा ट्रू है, बचे A B चे L C M दसने, कि L C M A वला ट्रू है या B वला ट्रू है, ते A C ते D ओप्शन है, ठीक है, L C F दसने तु से स्विच, ठीक है राजे, उस तो बाद आप आगे मूव होने हैं, बचे इस दा अंसर कोमेंट स्विच दसे हो, ठीक है कि L C M वला केड़ा ओप्शन ट्रू है, A या B ते H C F वला केड़ा ओप्शन ट्रू है, ठीक है, सेम जी में कोशन किता है, जिटो ओवी है, ठीक है, अपने इस तो पहले वले लेक्चर च किये ट्रीक किती सी, स्केर ओफ एनी नंबर एंडिंग विद फाइफ, जेड़ा नंबर पांच नाल एंड हुंदा है, जिदा यूनिट डीजिट फाइफ हुंदा है, उदा आपा स्केर फाइंड किता सी कि में, कि विया जी में 15 है, ए ठीक है, 35 दा की किता सी बच्ची अपा, 25, 3 तो नेक्स नंबर केड़ा आंद है, 4 तो फेर इस ना मल्टिप्लाई करके किन आया सी अपने कों, 12, ठीक है, तो ए बच्चे में तो अनूं कुमेंट बोक्स विचे पुचिया सी सार्या नूं, तो सार्या ने दा आंसर बिल्कु तो आंसर टोटल बने या, 110, 25, ठीक है बच्चे ए ट्रीक वान सी ये सार्या दा साइसी आंसर, ठीक है, आज आप पर ट्रीक टू कर देयां बच्चे, इस विचे किया, अपा मल्टिप्लाई कार रहे हैं, ओ दो नंबर नाल, बच्चे इस चे किया है कि वी जड़े अगे व होनाई यूनिट डीजिट नो चाड़े के, ए सेम होनेगे ते राज़े जेड़े पिछे दो नंबर लिखे पे यूनिट डीजिट बी ते सी, इनना दसम किनना होएगा इनना द जोड़ी कारके दास बन्दा होएगा, ठीक है, ओदो जेड़ी ट्रीक हून दास रहे हैं कोश्चन कर दियां देखो राजे कोश्चन तो ज्यादा क्लियोर होएगा कि पहला यह में लेलो टू फोर टे टू शीक्स ठीक है इन्हानों आइमें कर लो पहला देखो बच्चे कि फोर टे शीक्स नू जोदे तुसी एड किता है दास बांड रहे है तो अग्गे वले यूनिट अग्गे वले यूनिट डिजिक्स नू छाट के अग्गे वले नमबर की यह सेम है दोनों नमबर दे तो अपनी ट्रीकित अपलाई हो सकते हैं कि में करना है इन्हां दोना 24 तो अग्गे वच्चे ए जड़ा नमबर है सेम है इन्हों अपने नेक्स्ट नमबर ना मल्टिप्लाई करना है तो आपनू पता है कि वी दो तो बाद तीन ना अंदा ते इथे 624 तो मेरा आंसर की बने है 624 ठीक है राजे क्लियोर होया एक वरी अपना सेम कोई गोशन कर है इस तरह दा हाँ देखो 10 107 103 मल्टिप्लाई राजे देखो साथ ते तीन नू एड़ करके दास बान रहे है ठीक है ते अग्गे वला यूनिट टीजर नू छाड़ दो ए दोनो नमबर सेम है अपस दास ते दास इद्रो इदास दोना दा एड़ कारके साथ ते तीन नू एड़ कारके भी किनना वांड रहे है दास बान रहे है मतले मेरी जड़ी हुन नमवी ट्रिक सिख्या पाव लगा सकते है की गरना बच्चे इनना दोना नू आपस चा मल्टिप्लाई करना है 7 3 दा 21 ते बच्चे इ देखो 109 101 ठीक है राजे एक ओशन भी देखो बच्चे इनना दोना नू एड़ करके 10 बान रहे है ना 9 प्लस 1 10 ते अगे वले दोनों डिजिट की है सेम है 10 10 ता मतले इस ते वी ट्रिक अपनी अप्लाई हो सकते है की में करना है इनना दोना नू मल्टिप्लाई कित तक इन अधर के आगया 110 बच्चे इत्थे की लिख दें ने टू डिजिट नंबर लिख दें ता जे कला 9 आया तो अगे किया पाता पर ने 0 पाता क्यूंकि इत्थे टू डिजिट वला नंबर लिख दें ठीक है ता अपना आंसरा है 11009 ठीक है राजे एगाल क्लियर होई भी 9 दे अगे 0 के लगया क्यूंकि इत्थे अपर टू डिजिट नंबर लिखना हो दे ता इत्थे कलना 9 आ रहा सी ताम होदे अगे की लिखता जीरो लिखता होनों टू डिजिट नंबर बनान वस्ते ठीक है राजे एक कोशन दा तुसी आंसर कोमेंट बीच दस्यों सेम ट्रीक कि अपलाई हो सकती है एक दोनों आंसर तुसी दसने है एक कोमेंट विच ठीक है राजे बस आज दा लेक्स रिथे ताक है इस तो अगए अपपा कॉंटिन्यू करांगे सब्सक्राइब कर देओ ठेक है ते डाउट्स अपने कोमेंट बोक्स से पुछे ओके राजे थेंक यू बचे तान वाद